दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं क्लास टेंथ के मैथ का जो चैप्टर नाइन है, त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, ठीक है। तो इसी का हम लोग प्रश्नावली 9.1 को सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसमें एक ही प्रश्नावली दिया ही है और देखिए दोस्तों, इसी एक ही प्रश्नावली से हमेशा क्वेश्चन पूछेगा और ज़रूर पूछेगा, ठीक है, और वो भी आपका छः नंबर के लिए, ठीक है। तो चलिए इसका आसान तरीका क्या है वो हम लोग जान लेते हैं। और दोस्तों एक चीज़ और कि ये जो वीडियो है ये इस प्रश्नावली का पार्ट फोर है, ठीक है, और एक से लेकर तीन तक के जो भी पार्ट है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तथा इस वीडियो को जब आप एंड तक देखेंगे तो एंड में भी आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर पूरा पूरा वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। हर एक वीडियो में मैंने हर एक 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 कॉन्सेप्ट को क्लियर करा रखा है, आप कोई भी पार्ट देखेंगे एकदम आसान तरीके से समझ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए इस पार्ट में हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन से सॉल्व करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर तेरह, इसको हमने नोट कर दिया। अब देखिए इसमें क्या करें, देखिए इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, सबसे पहले फिगर तैयार करेंगे। फिगर कैसे तैयार करेंगे, तो सबसे पहले इसको ध्यान से पढ़ेंगे और जो जो कहेगा वो चीज़ हमें करते रहना है फिगर में। कैसे, देखिए समुद्र तल से पचहत्तर मीटर ऊंची, तो सबसे पहले आपको समुद्र तल दर्शाना होगा। तो तल कैसे होगा, तल इस तरीके से होगा, किसी चीज़ का जो तली होता है वो इसी तरीके से होता है, ठीक है, समतल एकदम से सीधा ये तल हो गया। उसके बाद से पचहत्तर मीटर ऊंचा, तो ये तल है, अब इससे पचहत्तर मीटर ऊंचा, तो तल से जब ऊंची की बात करें तो ये हम इस तरीके से पचहत्तर मीटर ले जाएंगे, ठीक है। तो इसका मान यहाँ पर लिख देंगे कि यहाँ से लेकर के और ये जो हमारा है पचहत्तर मीटर है, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद से क्या करा कि लाइट ऊंची लाइट हाउस के शिखर से देखने पर, मतलब कि ये एक पचहत्तर मीटर ऊंचा लाइट हाउस है और यहाँ पर एक व्यक्ति चढ़ गया है, ठीक है, चढ़कर बैठा है। और जब यहाँ से देख रहा है तो क्या हो रहा है कि दो समुद्री जहाज का अवनमन कोण, जब कोई भी व्यक्ति, हमने आपको एक वीडियो में बताया था कि कोई भी व्यक्ति जब ऊपर से नीचे की तरफ देखता है तो वहाँ पर अवनमन कोण बनता है, ठीक है। तो अवनमन कोण को भी हम एक उन्नयन कोण की तरह ही सॉल्व कर सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए अवनमन हो तो उसको हम उन्नयन मानकर ही सॉल्व कर देते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा, दो समुद्री जहाज़ों के अवनमन कोण तीस अंश और पैंतालीस अंश है, ठीक है। तो मान लीजिए कि समुद्री जहाज़ है, ठीक है, ये हमारा जो पानी का जो तल है यही वाला है, ठीक है। एक समुद्री जहाज़ यहाँ पर खड़ी है, ठीक है, दूसरी समुद्री जहाज़ यहाँ पर खड़ी है। अब ये चीज़ हम जानेंगे कैसे, तो देखिए क्वेश्चन को आगे तक पढ़िए कि दो समुद्री जहाज़ों का अवनमन कोण तीस अंश और पैंतालीस अंश है। यदि लाइट हाउस के एक ही दिशा में, ये लाइट हाउस है, अब इसका एक ही दिशा में, ठीक है, तो ये है यहाँ पर एक ही दिशा में, तो यहाँ पर एक आए और दूसरा हमने यहाँ पर आ गए, ठीक है। देखिए लाइट हाउस यहाँ है, इसके एक ही दिशा में यहाँ पर हम आ गए, ठीक है। फिर इसमें यहाँ से देखेंगे कि यदि लाइट हाउस के एक ही ओर एक जहाज दूसरे जहाज के ठीक पीछे है, एक जहाज ये दूसरे जहाज के ठीक पीछे है, तो दो जहाज़ों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, मतलब कि इस जहाज़ के और इस जहाज़ के बीच की ये दूरी हमें बतानी है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमें बतानी है कि इस जहाज़ से इस जहाज़ के बीच की दूरी कितनी है। तो जब नहीं मालूम है कितनी है तो उसको हम यक्स मान लेते हैं, ठीक है। अब इसके बाद से क्या करेंगे, कोण बन रहा है, तो कोण जब ये वाला बनेगा, ये वाला ज़्यादा ऊंची है तो सबसे पहले ये आपका पैंतालीस अंश का हो जाएगा, ठीक है। और ये आपका हो जाएगा तीस अंश का हो जाएगा, ये आपका तीस अंश का हो गया। अब इसके बाद से हम क्या करेंगे, अब इसको भी तो कुछ मान लेंगे, इसको हमने एक्स माना है तो इसको हम मान लेते हैं वाई, ये हम वाई मान लेते हैं, ठीक है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, मान इसमें एक लेते हैं ए बी सी और ये डी कर देते हैं। अब इसमें क्या करेंगे, लंब हमारा पचहत्तर है, अब यहाँ पर ये आधार इसका वाई है, तो हम क्या करेंगे डी बी सी में निकालेंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे कि त्रिभुज डी बी सी में, ठीक है। तो ये वाला डी, ये बी और ये सी। अब इसमें क्या करेंगे, तो देखेंगे कि लंब और आधार का मामला है, तो इसमें हम ये लाल बटा कक्का लिखेंगे इस तरीके से, और लंब बटा आधार किस में आ रहा है, तो ये वाला है, तो ये किसका मान होता है, टेन का, टेन थीटा बराबर लंब बटा आधार होता है। तो इसमें हम लिख देंगे कि टेन थीटा के स्थान पर पैंतालीस अंश लिखेंगे, पैंतालीस अंश बराबर में लंब कितना है, पचहत्तर है, आधार कितना है, वाई है, तो इसका मान पैंतालीस अंश का मान एक, तो बराबर में ये हो जाएगा पचहत्तर बटे में वाई, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे, वाई से इसमें गुणा कर देंगे तो वाई बराबर में ये आपका पचहत्तर हो जाएगा। बस ये आपका मान आ गया। इसका मान अब ये तीस वाला है, इसको भी निकालते हैं। तो त्रिभुज डी ए सी में, तो लिखेंगे कि त्रिभुज डी ए सी में, ठीक है। तो इसमें ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या है तीस अंश, तो लिखेंगे। अब इसमें भी लंब और आधार का मामला है तो टेन को ही लेंगे, तो टेन तीस अंश, तो तीस अंश बराबर में क्या है, लंब कितना है पचहत्तर है, आधार कितना है तो एक्स है और ये भी है, क्योंकि हम पूरा ये वाला पूरा लेंगे, जब तीस का बारी आएगा तो हम ये पूरा लेते हैं, तो लंब तो पूरा ले लेंगे, लेकिन आधार में ये एक्स भी है और वाई भी है, तो इन सबको जोड़ लेंगे। तो एक्स तो एक्स है प्लस में वाई का मान पचहत्तर हमने निकाल रखा है, जिसको हम पचहत्तर लिख देंगे, ठीक है। अब इसका मान क्या हो जाएगा, एक बट्टा रूट तीन होता है टेन तीस अंश का मान बराबर में पचहत्तर और बटे में एक्स प्लस में पचहत्तर, ठीक है। अब इसको हम तिरिया गुणा कर लेंगे, इसका गुणा इसके साथ, इसका गुणा इसके साथ, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस में पचहत्तर बराबर में पचहत्तर रूट तीन, ठीक है। अब इस पचहत्तर को इधर कर देंगे तो x बराबर में ये पचहत्तर रूट तीन है, ये वाला इधर माइनस में पचहत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो x का मान हमें ज्ञात करना था, तो x बराबर क्या आ गया, पचहत्तर को कॉमन कर लेंगे, तो ये पचहत्तर कॉमन हुआ तो रूट तीन माइनस का वन, बस यही आपका मान आ गया, ठीक है। बस यही हमें ज्ञात करना था, यही वाला हमें बताना था कि यहाँ पर जो जहाज़ खड़ा है और यहाँ पर जो जहाज़ खड़ा है इनके बीच की दूरी हमने यक्स माना था, यक्स का मान यहाँ पर हमने निकाल लिया है, बस आंसर हो गया, ठीक है। अगला देखिए, अब दोस्तों यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर 14 को नोट कर दिया है, ठीक है। देखिए इसमें क्या कह रहा है, यहाँ पर आपके बुक में फिगर भी बना रखा है तो और भी आसान हो गया, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, एक दशमलव दो मीटर लंबी एक लड़की भूमि से अट्ठासी पॉइंट टू मीटर की ऊंचाई पर एक क्षैतिज रेखा में हवा में उड़ रहे गुब्बारे को देखती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक हमने लड़की बना दी है जो कि भूमि के एकदम से भूमि पर खड़ी है, ठीक है। उसके बाद से कि भूमि से अट्ठासी पॉइंट टू मीटर ऊंचे एक गुब्बारा उड़ रहा है, ठीक है। तो ये जो गुब्बारे की जो ऊंचाई है यहाँ भूमि से लेकर के और यहाँ हवा में तक अट्ठासी पॉइंट टू मीटर है। तो इसकी आँख से जब यहाँ पर गुब्बारा उड़ रहा होता है, ठीक है, तब वो साठ अंश का कोण बनाता है। उसके बाद से कह रहा है कि किसी भी क्षण लड़की की आँख से गुब्बारे का उन्नयन कोण साठ अंश है, कुछ समय बाद उन्नयन कोण घटकर तीस अंश हो जाता है। मतलब कि पहले तो यहाँ पर उड़ रहा था, उसके बाद से उड़ते उड़ते यहाँ पर चला आया। तो जब लड़की यहाँ से अब यहाँ देख रही है तो क्या हो रहा है कि इसका जो कोण बन रहा है वो तीस अंश का बन रहा है, ठीक है, तीस अंश का बन रहा है। तो वही कह रहा है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक जब गुब्बारा गया तो इनके बीच में ये दूरी कितना हुआ, यही चीज़ हमें बताना है, ठीक है। तो हमने क्या किया है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी को हमने कुछ मान लिया, तो हमने यहाँ पर एक्स मान लिया, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी को बताना है, तो उसको हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी को हमने वाई मान लिया, ठीक है। ऊंचाई यहाँ पर अट्ठासी पॉइंट दो मीटर है टोटल ज़मीन से लेके। अब देखिए अब हमें क्या करना है कि यहाँ से लेकर के यहाँ पहले ये साठ अंश वाला हमें ज्ञात करेंगे, ठीक है, साठ अंश वाला। तो इसमें लिख देंगे हम पहले कि टेन, देखिए लंब और आधार का इसमें मामला है, तो लंब हमारे पास कितना है, तो यहाँ पर ये अट्ठासी पॉइंट टू है जो कि ये भूमि से है, लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें यहाँ पर ये यहीं से चाहिए, मतलब कि लड़की का लंबाई हमें नहीं लेना है। तो अट्ठासी पॉइंट टू में से इस लड़की की लंबाई को घटा देंगे, तो अट्ठासी में से अगर एक को घटाएं तो सतासी, हाँ तो सतासी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से और यहाँ तक जो ऊंचाई होगा वो सतासी हो जाएगा, ठीक है। लड़की का हमें लंबाई नहीं लेना है क्योंकि हमें यहीं से और यहीं तक की लंबाई को ज्ञात करना है। अब इसके बाद से टेन थीटा के स्थान पर साठ अंश को रखेंगे, साठ अंश बराबर में लंबाई सत्तासी हो जाएगा बटे में आधार कितना है यक्स, यक्स हो जाएगा। अब इसका मान रूट तीन बराबर में सत्तासी बटे में एक्स, तो ये आपका एक्स बराबर में सत्तासी बटे में रूट तीन।
ये आपका हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अब तीस अंश वाला निकालते हैं, ये वाला, तो इसमें भी टेन ही लेंगे, ठीक है, क्योंकि लंब और आधार का मामला है तो टेन ही लेते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका तीस अंश है, तो यहाँ पर तीस अंश लिख देंगे। लंब कितना है आपका अट्ठासी पॉइंट, सॉरी लंब इसमें आपका ये तो टोटल ज़मीन से लेकर यहाँ तक, हमें क्या करना है यहीं से यहीं तक याद करना है, तो सत्तासी यहाँ पर हमने निकाल रखा है, तो ये आपका सत्तासी हो जाएगा, ठीक है। और बटे में ये आपका टोटल हो जाएगा, तो ये x हो जाएगा, तो x का मान हमने यहाँ पर निकाल रखा है सतासी बटे में रूट तीन प्लस में y, ठीक है। अब इसमें इसका मान रख देंगे कि एक बटे में रूट तीन हो जाएगा बराबर में ये आपका हो जाएगा सत्तासी, और यहाँ पर हर बराबर कर देंगे, तो हर बराबर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, रूट से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो सत्तासी बटे में रूट तीन प्लस में रूट तीन वाई बटे में रूट तीन हो जाएगा, ठीक है। तो एक बटे में रूट तीन कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा कितना सत्तासी। अब इसको हम पलट के लिख देंगे, नीचे वाला ये क्या हो जाएगा ऊपर चला जाएगा, तो ये रूट तीन ऊपर चला जाएगा और नीचे आपका सत्तासी और उसके बाद से प्लस में वाई रूट तीन लिख देंगे, ठीक है। अब इसको हम तिरछा तिरछा गुणा कर देंगे, तो ये एक के साथ गुणा करके सत्तासी प्लस में वाई रूट तीन बराबर में ये हो जाएगा सत्तासी गुणे रूट तीन गुणे रूट तीन। अब इसमें क्या हो जाएगा, इसको हम इधर भेज देंगे, तो ये आपका क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो ये वाला हम गुणा कर देंगे, तो ये आपका सत्तासी प्लस में वाई रूट तीन बराबर में सत्तासी गुणे तीन कर देंगे, तो ये आपका क्या हो जाएगा, लिख लेंगे पहले सत्तासी प्लस में वाई रूट तीन बराबर में ये आपका सात तरीका इक्कीस का एक हो जाएगा, फिर तीन आठ चौबीस और दो छब्बीस हो जाएगा, तो ये आपका छब्बीस हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसके बाद से इसको हम इधर ले आएंगे, तो ये वाई रूट तीन बराबर में दो सौ इकसठ माइनस में आपका हो जाएगा सत्तासी, ठीक है। तो इसमें से अब इसको घटा देंगे तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर ग्यारह ग्यारह में से सात जाएगा तो ये चार बचेगा, उसके बाद से पाँच पंद्रह में से आठ जाएगा तो सात बचेगा, यहाँ एक। अब इसके बाद से क्या करेंगे, यहाँ पर ये वाई रूट तीन, अब रूट तीन को हम नीचे लाएंगे तो y बराबर में एक सात चार बटे में रूट तीन। अब रूट तीन को यहाँ पर कैसे सॉल्व करेंगे, रूट तीन से ऊपर गुणा करेंगे, रूट तीन से नीचे गुणा करेंगे, तो ये आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा y बराबर में ये एक सौ चौहत्तर रूट तीन बटे में तीन, ठीक है। अब तीन से इसको काट देंगे तो y बराबर में आपका क्या हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह और उसे तीन आठ चौबीस रूट तीन, बस यही आपका आंसर हो गया।
ठीक है, यही चीज़ हमें बताना था कि यहाँ से और यहाँ के बीच की दूरी कितनी है, तो ये y हमने मान रखा तो y का मान यहाँ पर ये आ गया। ठीक है, चलिए अब अगला देखते हैं। अब दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह जो कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, इसमें क्या है कि एक सीधा राजमार्ग एक मीनार के पाद तक जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, ऐसे क्वेश्चन में हम सबसे पहले मीनार को तैयार करेंगे। तो मीनार कैसे एकदम से इस तरह के सीधा बना देंगे। ठीक है, अब कोई राजमार्ग है, कोई रास्ता है जो कि इसके यहाँ पाद बिंदु मतलब कि नीचे जड़ तक जाता है एकदम से सीधा। अब इसके बाद से क्या कर रहा है कि मीनार के शिखर पर एक खड़ा व्यक्ति, ठीक है, मीनार के यहाँ पर एक शिखर पर कोई व्यक्ति मान लीजिए खड़ा है या फिर बैठा है और वो देख रहा है कि एक कार तीस अंश के अवनमन कोण पर देखता है। ठीक है, मतलब कि यहाँ पर अगर जब कोई कार है बैठकर यहाँ से बैठ कर के इस कार को वो देखता है, ठीक है, तो वहाँ पर इसका जो अवनमन कोण है वो तीस अंश का बनता है। देखिए दोस्तों, अगर अवनमन का है तो उसको हम उन्नयन पर ही बना सकते हैं। ठीक है, अब जैसे कि अवनमन कह रहा है तो हमें यहाँ पर बनाना पड़ेगा, तो हम यहाँ पर ना बना करके यहीं पर बना देते हैं तीस अंश। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा, अवनमन का है तो हम उन्नयन पर ही बना सकते हैं। अब इसके बाद से क्या कह रहा है कि जो मीनार के पाद की ओर एक समान चाल से जाता है। ठीक है, तो ये मीनार का जो पाद है इसके ओर यहाँ से ये चला जा रहा है, एकदम से चला जा रहा है, ठीक है, समान चाल से। तो चलते चलते मान लीजिए यहाँ पर ये पहुँचता है। ठीक है, उसके बाद से कह रहा है कि छः सेकेंड बाद कार का अवनमन कोण साठ अंश हो जाता है। ठीक है, मतलब कि यहाँ से लेकर के और यहाँ तक जब पहुँचता है तो वो छः सेकंड का समय लगता है। तो अब पूछ रहा है तब वो साठ अंश का कोण बनाने लगता है, यहाँ से ये साठ अंश का ये कोण बनाने लगता है। ठीक है, तो इसमें यही पूछ रहा है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने में कितना समय लगेगा, तो हम मान लेते हैं यक्स समय लगेगा। ठीक है, यहाँ से अब यहाँ तक पहुँचने में जो समय लगेगा वो मान लेते हैं यक्स समय लगेगा। ठीक है, तो इसमें हम क्या करेंगे, इसको मान लेते हैं यच, क्योंकि ऊंचाई इसमें दिया नहीं है तो हम यच मान लेते हैं। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले इसी को हम सॉल्व कर लेते हैं। इसको मान लेते हैं ए, यहाँ पर हम बी मान लेते हैं, इसको सी और इसको हम डी मान लेते हैं। तो लिख देंगे त्रिभुज डी बी सी में, तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि लिख देंगे त्रिभुज डी बी सी में। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर साठ अंश है, तो लंब और आधार का बात हो रहा है तो मतलब कि टेन लेंगे, तो टेन साठ अंश बराबर में एच बटे में एक्स लिखेंगे। साठ अंश का मान रूट तीन बराबर में एच बटे में एक्स, एक्स को इधर करेंगे, इसको इधर कर देंगे, तो एक्स बराबर हो जाएगा एच बटे में रूट तीन। ये इस तरीके से आपका एक्स का वैल्यू निकल गया। अब इसमें क्या करेंगे, ये वाला लेंगे, तीस अंश को हल करेंगे। तो देखिए तीस अंश में कैसे करेंगे, तो यहाँ पर डी ए सी में, ठीक है, अब अब यहाँ पर ए से लेकर सी तक सब वो ले रहे हैं तो ये भी लेंगे और इसको भी लेंगे, तो ये आपका हो जाएगा त्रिभुज डी ए सी में, ठीक है। तो इसमें हम टेन लेंगे तो टेन तीस अंश को लेंगे तो तीस अंश बराबर में एच बटे में छः है तो छः लिख देंगे, प्लस में एक्स का मान यहाँ पर हमने निकाल रखा है तो ये एच अपान में रूट तीन लिख देंगे, ठीक है। अब इसका मान रख देंगे तो एक बटे में रूट तीन बटे में एच अपान में, अब इसका हम हर बराबर कर देंगे तो रूट तीन से ऊपर नीचे इसमें गुणा कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा छः रूट तीन प्लस में एच बटे में रूट तीन, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक बटे में रूट तीन बराबर में, इसको हम पलट करके लिख देंगे तो एच गुणे में रूट तीन बटे में छः रूट तीन प्लस में एच कर देंगे, ठीक है। अब इसके बाद से क्या करेंगे, एक बटे में रूट तीन कर देंगे। अब इसको हम तिरछा तिरछा चाहें तो गुणा कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, चलिए तिरछा ही गुणा कर देते हैं। इसका गुणा एक के साथ करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, छः रूट तीन प्लस में एच हो जाएगा। अब इसका गुणा इसके साथ करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, बराबर में एच और रूट तीन पहले से और ये वाला रूट तीन, ये वाला रूट तीन जाकर इसके साथ गुणा करेगा तो ये इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम यहाँ हल करते हैं। अब इसको हम क्या करेंगे तो छः रूट तीन प्लस में एच बराबर में ये आपका क्या हो जाएगा, तीन एच, ये तीन एच हो जाएगा। इसको हम इधर कर देंगे तो छः रूट तीन बराबर में ये इधर आएगा तो मान लीजिए यहाँ से ये हट करके यहाँ पर आ गया, यहाँ पर ये प्लस में तो माइनस में आएगा, सॉरी, तो ये आपका दो एच हो जाएगा। दो को इधर कर देंगे तो छः रूट तीन बटे में दो बराबर में एच, अब इसको काट देंगे तो तीन रूट तीन बराबर में एच हो जाएगा। ये इसका मान है, एच का मान, ठीक है। अब हमें निकालना कि हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है, तो यहाँ पर x बराबर ये वाला मान रखा है, ठीक है। तो h का मान यहाँ से हम उठा करके यहाँ पर रख देंगे और आपका x का वैल्यू आ जाएगा। देखिए कैसे, x बराबर क्या है, h बटे में रूट तीन है, ठीक है। तो x बराबर में h के स्थान पर ये वाला तीन रूट तीन बटे में रूट तीन, यहाँ पर h के स्थान पर ये वाला मान रख दिया, अब इसे कट गया तो x बराबर में ये तीन सेकेंड, ठीक है, यही आपका आंसर आ गया। मतलब कि यहाँ से यहाँ तक जाने में जो समय लग रहा है वो तीन सेकंड का समय लग रहा है। बस ये आपका कंप्लीट हो गया। चलिए अगला देखते हैं। अब दोस्तों हमारे पास यहाँ क्वेश्चन नंबर सोलह में है, जो कि इस प्रश्नावली का लास्ट क्वेश्चन है। इसमें क्या है कि मीनार के आधार से, ठीक है, मीनार के आधार से और एक सरल रेखा में चार मीटर और नौ मीटर की दूरी पर स्थित दो बिंदुओं से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण पूरक कोण है, ठीक है। उसके बाद से सिद्ध कीजिए कि मीनार की ऊंचाई छः मीटर है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए कैसे इसका चित्र कैसे बनाएंगे ये समझिए। इसमें क्या कह रहा है कि एक मीनार के आधार से, ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक हम आधार बनाएंगे। सबसे पहले तो एक मीनार बना लेंगे, ये हमने एक मीनार बना लिया, ठीक है। इसके आधार से ये हमने एक आधार तैयार कर लिया। इसके बाद से क्या कर रहा है कि दो बिंदु, ठीक है, मीनार से कुछ दूरी पर दो बिंदु स्थित है जो कि चार मीटर और नौ मीटर की दूरी पर है। तो मान लीजिए कि एक दूरी हमने मीनार से यहाँ से लेकर एक दूरी यहाँ, एक बिंदु यहाँ पर हमने ले लिया, दूसरा बिंदु हमने यहाँ पर ले लिया, ठीक है। तो चार मीटर और नौ मीटर, तो ये वाला पास है, मतलब कि ये आपका चार मीटर का होगा, ये आपका चार मीटर हो गया, ठीक है। और दूसरा आपका यहाँ पर है, मतलब कि ये आपका नौ मीटर का हो जाएगा। नौ मीटर की दो बिंदु हमने ले लिया, ठीक है। दो बिंदु लेना है तो एक हमने चार मीटर यहाँ से मीनार से जो पास है वो आपका चार मीटर हो गया, मीनार से जो दूर है वो आपका नौ मीटर का हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या कह रहा है कि इसमें क्या कह रहा है कि शिखर का उन्नयन कोण पूरक कोण है। तो देखिए पूरक और संपूरक ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो अगर कभी भी दो कोणों का योग, ठीक है, दो कोण, दो कोणों का योग नब्बे डिग्री हो, ठीक है, नब्बे डिग्री हो, वो आपका पूरक कोण होता है। और वही जब दो कोणों का योग 180 डिग्री हो, ठीक है, 180 डिग्री में अगर दो कोण कहें कि नब्बे हमारा है, नब्बे हमारा है, तो उस कंडीशन में ये आपका क्या हो, संपूरक होगा। और जब 90 डिग्री में ही दो कोण अगर हो तो वहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, पूरक कोण हो जाएगा। तो इसी में ये वाला हम कर देंगे, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये हम कर देंगे नब्बे माइनस में थीटा, ठीक है, और दूसरा हम कर देंगे ये आपका थीटा, ठीक है। ये इस तरीके से किया जाता है। अगर पूरक की बात करें तब ए बी सी और ये आपका डी, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा। अब इसमें हम क्या करेंगे, टेन को ही लेंगे, तो इसमें क्या हो जाएगा, लंब इसका कुछ है तो कुछ नहीं दिया है तो एच हम मान लेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो लंब और आधार का जब मामला है तो इसमें क्या कर देंगे, लिख देंगे कि टेन थीटा बराबर में एच बटे में ये आपका चार है तो चार लिख देंगे, चार, ठीक है। तो अब इसके बाद से क्या करेंगे, अब यहाँ पर ये आपका सेकंड वाला है तो इसको भी लंब और आधार का ही मामला है तो लिख देंगे कि टेन थीटा बराबर में टेन नब्बे माइनस थीटा, सॉरी ये टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर में क्या है, एच अपान में, और नीचे क्या है आपका, ये आपका नौ है, नौ, ठीक है, इस तरीके से। अब इसमें हम क्या करेंगे, तो ये आपका क्या है, टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा हो जाएगा, तो ये आपका कॉट थीटा बराबर में एच एच बटे में नौ हो गया, ठीक है। अब देखिए ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं कि दोनों को हम गुणा कर देते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा टेन थीटा और उसके बाद से इसको हम क्या करते हैं, टेन थीटा का उल्टा क्या होता है, cot sorry cot theta, cot theta बराबर होता है वन अपान में टेन थीटा, ठीक है। तो कॉट थीटा का स्थान पर ये वाला हम रख सकते हैं, तो गुणा में कर देंगे वन अपान में टेन थीटा बराबर में, अब इसके मान को टेन थीटा का मान क्या है ये वाला, तो एच बट्टे में फोर कर देंगे, और यहाँ पर इसका मान क्या है कॉट थीटा का मान ये वाला है, तो गुणे में एच बटे में नाइन कर देंगे। अब इससे ये कट जाएगा, एक बचा बराबर में ये आपका क्या हो जाएगा एच का स्क्वायर हो जाएगा, नीचे आपका नौ चौका छत्तीस हो जाएगा। अब इसका गुणा इसमें कर देंगे तो ये छत्तीस बराबर में एच का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। स्क्वायर को इधर हम भेज देंगे तो ये आपका रूट में हो जाएगा, रूट में छत्तीस बराबर में एच। अब ये बाहर निकलेगा तो छः बराबर में एच, ठीक है। अब यही यही हमें ऊंचाई हमें ज्ञात करना था, ठीक है। अब क्वेश्चन में दिया है कि सिद्ध कीजिए कि मीनार की ऊंचाई छः मीटर है, तो यही हमें ऊंचाई ज्ञात करना था जो कि एच बराबर ये छः मीटर आ गया, ठीक है। बस यही आपका आंसर हो जाएगा। तो बस दोस्तों इस तरीके से आपका पूरा का पूरा एक्सरसाइज समाप्त हो गया। तो आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।